बार्ज P305 हादसे में 75 लोगों की मौत हुई। वहीं एक दूसरी घटना में टग बोट वारप्रदा में 11 लोगों की मौत हुई, यानी कि कुल छियासी लोगों की मौत का जिम्मेदार कौन है? येलो गेट पुलिस स्टेशन ने जो FIR दर्ज किया है उसमें अब तक वारप्रदा का जिक्र नहीं है, लेकिन जो P305 है बार्ज, उसके कैप्टन राकेश वल्लभ के नाम का जिक्र है और कुछ अन्य लोगों को आरोपी बनाया गया है। सवाल उठता है कि क्या उन कंपनियों की जिम्मेदारी नहीं बनती जिनके लिए ये कर्मचारी काम कर रहे थे? सवाल ये उठता है कि क्या उन कर्मचारियों की सुरक्षा सुनिश्चित नहीं करनी चाहिए थी? अब उनकी आवाज उठाने के लिए यूनियन सामने आया है। फारवर्ड सीमेंस यूनियन ऑफ इंडिया आगे आया है, जो कि शिपिंग मिनिस्ट्री से लेकर तमाम अधिकारियों को पत्र लिखकर मांग कर रहा है। क्या मांग है, क्या मुद्दा है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ फारवर्ड सीमेंस यूनियन ऑफ इंडिया के जनरल सेक्रेटरी मनोज यादव हैं। मनोज जी, सबसे पहले तो ये घटना हुई, इसमें कहां-कहां लूप होल मानते हैं आप, कहां चूक हुई है, किसे जिम्मेदार मानते हैं? छियासी मौतें हुई हैं इंडियन नेवी के मुताबिक जो आंकड़ा है।
देखिए, सबसे पहले तो मैं आप सभी लोगों को ये बता देना चाहता हूँ कि इस बात को हम एक्सीडेंट मानते ही नहीं है। जहाँ पे आईएमडी की जो नोटिस थी, Cyclone नोटिस थी, उसको पूरी तरह से नज़रअंदाज किया गया है और जिस तरह से एक हफ्ता या चार दिन पहले जो नोटिस आई हुई थी उसके लिए कोई भी प्रिकॉशन नहीं लिया गया है। किसी कैप्टन के ऊपर ब्लेम करना कहाँ तक सच है, इस बात की जो रिपोर्ट आएगी उसमें आपके सामने आएगा कि P305 की अगर हम बात करें तो P305 वो एक डम बार्ज था जो बिना प्रॉपलर के वहां पे था। वो अपने चार एंकर या पांच एंकर के बदौलत वहां पे खड़ा हुआ था, जिसे खुद प्रॉपल करके या खुद सेल आउट करके जाने का उसमें कोई भी मैकेनिज्म नहीं था। और इस बात को अगर उस बार्ज को किनारे लाना है या उसको सेफ गार्ड करना है या उसको सेफ्टी जोन में लाना है तो ये पूरी जवाबदारी उनके चार्टरर पे बनती है, उनके मैनेजमेंट पे बनती है। और ये बार्ज तब आएगा जब उसको असिस्टेंट टो करने के लिए टग बोट्स या बाकी के जो एडिशनल जो वेसल प्रोवाइड किए जाएंगे, तो उसमें मास्टर का रोल कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। और यदि आपको जब नोटिस रिलीज होती है आईएमडी से और उसमें आपने क्या सेफ्टी मेजर लिया है, आपने एज ए मैनेजमेंट या एज ए चार्टर आपने क्या सेफ्टी मेजर किया, किस हद तक आपको इस बात की आप इतना श्योर थे कि जो अकोमोडेशन बार्ज है वहां पे चार एंकर पांच एंकर पे या आठ एंकर पे जो खड़ा है वो इस Cyclone को फेस कर लेगा, और इन केस ऑफ इमरजेंसी जो कि हुआ, अगर वह एंकर टूटे, एंकर जो पार्ट हुए, एंकर टूटे, उस कंडीशन में आपने कितने टग बोट्स या कितने ऑफशोर वेसल वहां स्टैंड बाय रखे थे with proper equipment to assist that vessel, उसमें ऐसा कोई भी चीज सामने नहीं आ रही है। और क्या ये पॉसिबल था कि इतने बड़े Cyclone में जहां मोर देन 100 नॉटिकल स्पीड की विंड थी, उस कंडीशन में अगर ये हादसा हो रहा है कि एंकर टूट रहे हैं तो आपका कोई भी वेसल उसको उस वक्त सपोर्ट करके या टो करके लाने की कंडीशन में था उस मिनट में, जो 100 परसेंट नहीं था।
यानी कि इसमें जवाबदेही जो चार्टर चार्टर है डर्मस्ट कंपनी, ये भी जिम्मेदार बनती है, एफकॉन के कर्मचारी थे उनकी भी ज़िम्मेदारी बनती है, और ONGC के लिए सब काम कर रहे थे उनकी भी ज़िम्मेदारी बनती है।
यह एक तरह से ONGC ने जो अनदेखा किया है, जो ONGC के आपने अगर पढ़े होंगे तो ONGC का कट ऑफ है twenty twenty one year old vessel वो डायरेक्टली अपने मैनेजमेंट में नहीं लेते हैं। बट यही वेसल आज आप पी थ्री जीरो फाइव का अगर आप देखेंगे तो वो कितना साल पुराना जहाज है, more than I think nearly forty years old, जो कि डबल है ONGC की कट ऑफ लिस्ट से। वो जहाज आज AFCONS के चा, चार्टर में काम करता है और वही जहाज ONGC की फील्ड में काम करता है। तो एक तरफ जहाँ ONGC बोलती है कि हमारा कट ऑफ 2021 ईयर है, वहीं पे दूसरा वो जहाज जो मोर देन 40 प्लस है उसी प्रोजेक्ट के लिए काम कर रहा है। तो क्या उस आदमी, उस जहाज पे काम करने वाले आदमियों की जिंदगी उतना महत्वपूर्ण नहीं है जितना ONGC के जहाजों पे काम करने वाले लोगों की जिंदगी महत्वपूर्ण है? तो एक तरह से मैं तो क्लियर कट बोलता हूं, हमने इस बात की आवाज भी उठाई है कि जो भी जो सी फेरस के ऊपर वो भी ऐसे आदमी के ऊपर इल्जाम लगाया जा रहा है जो आप अपने एक्सप्लेनेशन देने के लिए जिंदा ही नहीं है।
जी।
तो उसको आप एक तरह से बोलते हैं कि इस चीज का जिम्मेदार बता के अपना हाथ आप नहीं इसे धो सकते, बिकॉज इसमें जो जो इन्वॉल्वमेंट है। और मैं एक बात आप लोगों के सामने रखना चाहता हूं कि कुछ क्रू मेंबर्स ने इस बात की पुष्टि की है कि उस वक्त इमरजेंसी के समय जो उनका लाइफ राफ्ट होता है, जो उनके सेफ्टी मेजर्स होते हैं, जो उनके safety precaution on board measures होते हैं, वो ऑपरेट नहीं हो रहे थे। तो इसमें भी क्या मास्टर की, मास्टर का दोष है? क्योंकि ये जो भी इसका रिन्यूअल होता है, जो भी इसका मेंटेनेंस का जवाबदारी होती है, वो चार्टर के ऑफिस से होती है, मास्टर के ऑफिस से नहीं होती।
जी देखिए, ये जो barge P305 है, एक तो ये कि उस क्राइटेरिया में फिट नहीं बैठता कि इसको 21-22 साल के लिए जो फिट रहते हैं वो ONGC के लिए काम करते हैं। दूसरा, ये सेशेल्स में रजिस्टर्ड है, ये मलेशिया में पहले ही इतने साल तक सर्व करके आ गया है। जो चीफ इंजीनियर रहमान ने जानकारी दी कि इसके लाइफ राफ्ट पंक्चर थे और ऐसे पर लाइफ सेविंग इक्विपमेंट्स बराबर नहीं थे, तो ये तो पूरे जान से खिलवाड़ हो गई और इस पर लोगों ने आंख पर पट्टी बांध रखी थी।
जैसा मैंने कहा कि ये सब पूरी जो लाइफ सेविंग जो ऑपरेटर्स है, जो मतलब सोलास को कंप्लाइज करते हैं, वो सब चीज़ों की पूरी की पूरी जवाबदारी मास्टर के साथ साथ मास्टर रिपोर्टिंग कर सकता है, मास्टर उसका मेंटेनेंस नहीं कर सकता है। मास्टर रिपोर्ट करेगा, उसकी जवाबदारी जो शोर पे मैनेजमेंट की ऑफिस है उनकी जवाबदारी है, और उसकी एक पर्टिकुलर डेट होती है कि इतनी डेट को रिपेयरिंग किया जाना चाहिए या उसको रिप्लेस किया जाना चाहिए। वो भी एक क्वेश्चन है कि अगर जिस एजेंसी ने उसको सर्टिफिकेशन दिया था कि ये लाइफ राफ्ट वर्किंग कंडीशन में है या अंडर ड्यू डेट है या मतलब एक्सपायरी नहीं हुए, तो वो भी उतना ही जवाबदार बनता है, क्योंकि उसके सर्टिफिकेशन के आधार पर वो लाइफ राफ्ट वहां पे ऑन बोर्ड रखे हुए थे। तो इस कंडीशन में जैसा आपने बताया कि मैंने पहले ही बोला कि जो एक तरफ कट ऑफ लिस्ट जारी होती है ONGC के, हम इनको अपने प्रोजेक्ट में डायरेक्ट इन्वॉल्व नहीं करेंगे, वहीं पे उससे डबल ईयर का एक वेसल वहां पे ऑपरेट कर रहा है और इस बात की जानकारी होने के बावजूद कि, कि जो थ्रेट है Cyclone का, उस जहाज के ऊपर कोई भी ऐसी एक्टिविटी नहीं होती कि उसको सेफ गार्ड करने के लिए किनारे भेजा जाए या उस पर और भी सेफ्टी मेजर्स लिया जाए या एडिशनल उसको जो मोटर वेसल्स है या जो अदर टग बोट्स है उसका असिस्टेंट प्रोवाइड कराया जाए।
अब फॉरवर्ड सीमेंस यूनियन ऑफ इंडिया आगे आया है, आप जनरल सेक्रेटरी हैं, क्या मुद्दा लेकर आप इस मुद्दे को आगे बढ़ाने वाले हैं, क्या मांग है आपकी?
देखिए, सबसे बड़ी चीज़ है कि आज जो आप बता रहे हैं कि 80-90 जो डेथ हुई है, अगर ये डेथ अगर यहाँ पे शोर पे होती तो बहुत तमाशा होता, बट ये हमेशा से देखा गया है कि सी फेरस और जो मैरीटाइम वर्कर्स हैं उनको हमेशा नज़रअंदाज किया जाता है, बट अब ये नहीं चलेगा। हमने हम बहुत सारी अथॉरिटी को लिखा भी है और हमारी तीन मांग है। सबसे पहले जितने भी अंडर इस मैनेजमेंट में इस हादसे के जवाबदार हैं उनको ONGC से ब्लैकलिस्ट किया जाए, उनके ऊपर तुरंत केस दाखिल किया जाए, FIR किया जाए और जो भी परिवार, जो भी लोगों की डेथ हुई है या जो भी लोग मिसिंग है उनके परिवार को कम से कम एक करोड़ रुपए का कंपनसेशन दिया जाना चाहिए। एक करोड़ मैं इसलिए बोल रहा हूं कि मैं बार बार बोल रहा हूं, इसको आप एक्सीडेंट नहीं बोल सकते, बिकॉज ये वार्निंग मिली थी आपको थ्रेट की और आपका ये फेलियर है, ये आपका नेग्लिजेंस है कि इन लोगों की आज आज जो हमारे मैरीटाइम वर्कर है, कंस्ट्रक्शन वर्कर है, जो भी इतने लोग हैं जिनको अपनी जान से हाथ धोना पड़ा है।
बहुत बहुत शुक्रिया मनोज यादव, जिन्होंने बताया कि ये कोई पहले से ही पूरे देश को पता था कि तूफान आने वाला है, इससे निपटा जा सकता था, इसका हल निकाला जा सकता था, लेकिन लापरवाही की गई और इस वजह से इतनी जानें गई हैं और इस लापरवाही की जवाबदेही भी होनी चाहिए। कैमरामैन धर्मेंद्र पांडे के साथ Mrityunjay Singh, एबीपी न्यूज़, मुंबई।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।